पोते की बारात लेकर गांव गिनड़ी टिब्बा गए व्यक्ति से मारपीट कर हुई लूट, घायल का जिला अस्पताल में इलाज जारी। Churu के गांव गिनड़ी टिब्बा में पोते की बारात लेकर गए एक व्यक्ति से मारपीट और लूट का मामला सामने आया है। घायल व्यक्ति का Churu के राजकीय भरतिया जिला अस्पताल के ट्रॉमा वार्ड में इलाज जारी है। अस्पताल में घायल गांव रिबिया के श्रीचंद ने बताया कि वह अपने पोते मोहर सिंह की बारात लेकर गांव गिनड़ी टिब्बा गया था, जहां रात को जब वह पैदल जा रहा था तो गांव गिनड़ी टिब्बा के सत्यनारायण, राम अवतार, सुभाष और पांच अन्य ने उसको पीछे से धक्का देकर पहले सड़क पर गिरा दिया और फिर उसके साथ थप्पड़ मुक्कों लातों से मारपीट शुरू कर दी। उक्त लोगों ने उसके साथ तब तक मारपीट की जब तक वह बेहोश नहीं हो गया। जब उसे होश आया तो उसकी जेब में रखे डेढ़ लाख रुपए, सोने की अंगूठी और गले में पहनी सोने की चैन गायब मिली। श्रीचंद ने आरोप लगाया कि उक्त तीनों ने मारपीट के बाद उसके साथ लूट की वारदात को अंजाम दिया। बहरहाल श्रीचंद का Churu के राजकीय भरतिया जिला अस्पताल के ट्रॉमा वार्ड में इलाज जारी है।